बीपी-एससी है यह तो लगता है नहीं है कि इस ईयोंगे अलिए है यह लगता है इसे तालीवा सक यहां आज घाए वूंग रłości साहएं अधिकारी का जमीर मर चुका है नेताओं का जमीर मर चुका है आने वाली एक पूरी नसल के साथ एक पूरी पिड़ी के साथ इस तरह की एक भद्दा मदाग चल रहा है जहां पताश साट लाग रुपया लेकर बीपीस्ची में अधिकारी बन जाते हैं साथ सालों में बी सेसी का रिजल्ट नहीं आता है और प्री के डेर साल के बाद दरोगार का मेंस का एक्जाम लिया जाता है उस बिहार में आखिरकार सुसाशन है तो कहां है और क्या जो हमारे मुख्रमंत्री हैं नितीश कुमार जो सरवा सरवी हैं वो सचीवों से अपने पूरे बिहार को आद तबाह कर दिया है अंग्रेजों के जनवाने में जो परिच्छा लिया जाता था उस तरह का परिच्छा है नमस्कार दे इंडिया टॉप में आप सभी का स्वागत है मेरे नाम हुदीब तारेंद है अब इस वीडियो में आप एक नया चेहरा देख रहे होंगे तो विसलेशन हम करेंगे लेकिन ये विसलेशन कोई राजनितिक विसलेशन नहीं है हलाकि बात करते समय अगर राजनिति पर पहुंच जाए जाए तो कहना गलत नहीं होगा कि जो राज लेता है जो बिहार की राजनिति है उन्हीं का देन है कि साड़े साथ साल के बाद भी जब वेकेंसी आता है तो उसका जॉइनिंग नहीं होता है जोइनिंग छोड़िए काउंसलिंग की बात करें तो 19 सितंबर को बी एससी जो आयोग है उसके दोरा ये कहा जाता है कि इस नवंबर के पहले सब्ता हमें काउंसलिंग करा लिया जाएगा आज एक नवंबर हो गया इस पर रंपरतिक्रिया लेंगे हमारे साथ दो सक्सिस वीडियो में मौजूद हैं दोनों जाने माने चेहरे हैं उन छात्रों के भी जिन छात्रों ने बी एससी का आवेदन भरा था साल 2014 जब जीतन रामान जी मुख्य मंत्री थे उसमें बी एससी का आवेटाइजमेंट आया था उसके बाद वितिस कुमार दो बार सपत लिये और लगतार ये आरोप लगाया गया है आयोग के उपर आयोग में बैठे अधिकारियों और करमचारियों के उपर जिमेदार कौ काउंसलिंग कब तक होगा ये इतना गहरा विसाय है कि दर इंडिया टॉप का जो वाटसेप है उस पर लगभग हजारों स्टुडेंस लगतार हमें वाटसेप करते हैं तो इस मामले की गंभीरता आप इसी से नदा लगा लेजी कि रात के दो बज़े में हमें कॉल आ जाता है कि सर कुछ बताईए कि काउंसलिंग कब होगा सर कहां से बताएंगे सर बीससी की अभीकारी नहीं है हम बीससी तक नहीं पहुच पाते हैं गेट बंद रहता है अब मेरे बाया तरफ जो सक्स बैटे हैं इनका नाम दिलिप है आप सभी जानते होंगे तो छादरे वीडिय का विरोध करते हैं धांधली का विरोध करते हैं पेपर आउट होने का और बीससी को लेकर इन्हों ने अभी बड़ा अंदोलन भी किया था गांधी मैदान के पास अब आप कीजेगा गरदली बाग के पास तो चलिए उननीस सितंबर को बीससी कहता है दिलिप जी कि मैन और अधियक्ष महदे इतने बड़े बढ़े बढ़े बैठे हुए हैं कम से कम उनको अपनी गरीमा का ख्याल रखना चाहिए यह कोई बच्चा नहीं बोला था कि हम कौंसलिंग करवाएंगे बीससी के सचीव और अधियक्ष महदे ने नोटीस जारी किया था खुद जा इतने किया है और उल्टे देखिए फिर से एक नया जिन निकला है एक अव्यर्ति को फिर से पास करवाया गया है कि पास हुए है गल्ती से चूट गया था तो गल्ती से कैसे बार-बार आपसे छूट जा रहा है तो इसके लिए कौन जिमेवार है आखिर आप द्रोगा पाह अभियर्ति है उनका पाउंसलिंग सुरू करवाईए आपकी जो गलती होती है उसको पीछे से करवाते हैं क्या दिखते इसमें किसी को आपती नहीं आप टाइपिं लीजिए फिजकल लीजिए और यह जो बावन हजार पहले से हैं उनका आप कांसलिंग करवाईए इन में स genail आएंगे उन्साइन maat उनका पहले इसनके साथ messing सरेकांसलिंग क्या दिक्ट थैंटी की जो लोगött पहले से हैं 25 जो है उन लोग में से बढ activists जा ड़ी जरी किजिया और उनलोगा कंसलिंग करवाए ओर जो जो 1218 नहीं अभीरति उनमें से जो लोग होंगे उन लोग आभी कॉंसलिंगा बाद में करवाले जाएं फिर फाइनाली जार देदेजिए इस वहाली को लटका रही है और कहीं न कहीं यह इनकी मंसा संदीग्द है वरने था आप देखिए कि 19 सितंबर को नोटीस जारी हुआ अब 19 सितंबर की बात छोड़िये आपको नहीं लगता है कि बिहार राज के लिए यह कितना शर्म का विशा है 19 सितंबर तो 2020 की हम बात कर रहे हैं तो अब 14 का वेकेंसी मतलब दुनिया का एक हास में साग हुआ है कि 7 साल और वह भी इंटर्स तरीये है कोई BPSC ये UPSC नहीं है कि बहुत बड़ा परिक्षा है प्री हो रहा है मेंस हो रहा है फिर इंटर्वीव हो रहा है एक लंबी परिक्रिया है इंटर्स तरीये तो नितीश कुमार जी जी में बार जी चुकि मुख मंत्री हो और वह भी 15 साल से तो सीधे तोर पे कटगरे में किसी को खरा करना तो एक व्यक्ति है जो कि नितीश कुमार जी है ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं कि बीच में गठ बंदन भी बदल गया मुख मंत्री वही बने र जाएगे लेकिन मुख मंत्री जी अन्भिग्य बने हो जिसे लगता हमको कुछ पता ही नहीं है अब ऐसा क्यूं कर रहे है मुख मंत्री ये तो मुख मंत्री जी ही जानेंगे लेकिन इस सम्वंधित मुद्धे पे हजारों अभियर्थियों ने मुख मंत्री के जनता दरवा अरे पास पूंचे लोग में किया जा रहा और मुख मंत्री जी में बारा और इसके साथ देखिया कि हर साल जो बजट आता है उसमें हर साल इस बहानी को जोड़ दिया जाता है तो इसको जोड़ दिया जाता है इतना रोजगार हम देंगे इस लिए काम सबसे ज़िए आगर किसी ने भिहार में किया है तो पुडबव правud mentri आठक़ी Channel साथ तोट्टर मंत्री कह दीजिये उनको ओ हर साल इस चीज एक इतना पाहली हम कर रहे हैं एगी जो आपके इसके मंत्री हैं ओ भी हर तिन महिना पे आख़भारों में ईटना बहांल ही हम पार्चाहती राज बीवार हैं निकंड़ हैं कि इतना हजार पूरे हैं लेकिन कहां हो रहा Ugh और नージ तैने पूरे हीस अभी तक हम लोग को बलाया ही नहीं जा रहा है इतना बड़ा रात चला रहा है कहा जाता है कि बिहार में सबसे कड़ी राजनिती होती है कठी राजनिती होती है उसमें सत्ता के सीर्ष पर जो मुख्मंद्री ने पहुँचा खुद को पहुचाया उनको इस बात की दनकारी नहीं होगी कि 67 साल से 13,000 बच्चे का भविस लटका हुआ है इतना धांजी हो रहा है परिक्षाओं में चोरी हो रहा है पेपर आउट हो जा रहा है देखिए नितीस कुमार जो सरकार है नितीस सरकार वो सुसासन का सरकार करती है डिवल्ल dal के सरकार करती है लेकिन मैंने आपको पूले कुष्न पूले एक वीडियो बनाया था दैनिक भासकर से लिया था इसकी बता इसकी पकले पकलन Hammer को से ज्यादा पद खाली है पतना राजधानी में जहां बताएं आपको कि यहां तब भी जो है वो पुर्ति किया जाता है समझ लिजिए और तीस जिला जो है बिहार के वहां पैसे काम चलता होगा वहां पर आखिर आप सोचिए कि एक प्रखंड में छे से साथ कर्मचारी रहेंगे कैसे वो आयोग जो है एक वेकैंसी वह बैठा हुआ है और आहाँ बात निर्म स्यान सहाब के इससे अन्विगोंने का सवाल ही पैदा नहीं होता है ऐसा नहीं है कि क्याम लेट होता होगा तो पुस्टर हो क्यों क्यों नहीं होया तो उसमें और कारण में जरूर्बताशा जाता होग नहीं हुई है अब क्या है उसके बाद से फिर भी क्यूं नहीं फैस्ता लेते हैं मुझे नहीं पता है वो सकता है करी जीता नमाजी के समय आया है तो यहीं छोड़ दिया गया और फिर जीता नमाजी आएंगे तो इसको फूरा करवाइंगे प्रस्ट में उठाता हूं उसमें कि जो 1218 कंड़ेट का रिजल्ट दिया गया था उसके बाद बेसेसी ने कहा कि इतना बड़ा बलंडर हुआ इसके लिए जाज टीम गटित करेंगे आज तक वो जाज का फैसना नहीं आया किसे गलती हुई क्या हुआ कौन गलती किया कि आप जो है दो साल बाद जब फाइनल रिजल्ट का लोग इंतिजार कर रहा हुआ उसमें आप 1218 रिजल्ट देते हैं वो गलती कौन किया था फिर से मेरा ये प्रस्न है कि आखिर जब फिर भी ये गलती नहीं पकड़ पा है चार साल बात कर रहा है कि पीटी पडिच्छा में 1218 कंडिडेट पिछले टीम के गलती है तो इसका मत्तब है पिछले टीम के जो ने जो करवाई की थी उस पर कुछ नहीं काम किया क्यों चेहरा बदल दिया गया लेकिन फॉर्मिट व अगर यह लोग डिपलॉई हो जाते हैं इनको नौकरी मिल जाता है तो फाइदा भी हार सकार को ही उन्हें करपचारी बढ़ेंगे उनका जितना भी आयोग में जाएंगे लोग काम ही करेंगे तो मुझे तो यही नजा रहा है कि सरकार को विकास इसका मतलब नहीं है क्योंक संक्या होता। себता संख्या होता। वह भी हार के और तीसो जीला में जाकर सचिवाला में जाकर विए सरकार की योजनाओ को ही लागू करने का काम करेंगे इनके जो फाइल पढ़ आता है टेबल पर बल्हेंव को महिनों महिनों इसको जल् variable काम करेंगे तो हमको तो विए सरक क्यों नहीं करते हैं कि इतना बड़ा बहाली साथ सालों से आपने क्यों लग्या कर रखा है एक और सवाल है कि आखिरकार सरकारी वेतर जब किसी को नहीं देना होगा तो वेकेंसी नहीं देगा सवाल है ना दिलिप जी कि जब सरकारी वेतर नहीं देना है तो वेकेंसी नहीं चात्रों को मानसिक प्रतारिद करके कोई दफा हम लोग कवर की हैं दरोगा में वही हाल हुआ 21 दिसम्बर 2019 को परिक्षा हुआ था दरोगा का 22 दिसम्बर को हुआ था जी उसमें हमने यही देखा कि लगातार चात्र पीटे जा रहा है खान सराते है लाटी चलवा देते है आप पीट जाते है चातर पीट जाते है बीचसी का वही हाल है नितीश कुमार को दिखता नहीं है या पर देखना नहीं चाहते है देखता तो जरूर है ऐसा नहीं कि नहीं दिख रहा है लेकिन देखना नहीं चाहते है वह ऐसा बिहेव कर समय हैं उनके करीबी लोग्cin eTag Exhale जो अधीकारियshot तो है लेकिन जर्वी हैं और यह कोई है और उसके से वहार में यहाल हो रहा है और आप अभी देखिए आप कि कोई भी बहाली हो बिना पैसे के नहीं होती है सतर से पच्छतर पर्तितरत बहाली जो है पैसे पर हो रही है BPSC में भी? BPSC में भी हर वेकंसी में हो रही है BPSC का तो सबूत है ना रामा किसौर सिंग जो थे उसे में BPSC के मेंबर थे पूर पर विधान पार्शद रह चुके हैं परुफेसर हैं और उन पे FIR दर्जा 25 लाख रुपया इंटर्विव में ले रहे थे डिप्टी केलेक्टर डियस्प बराने के लिए सिर्फ इंटर्विव में ले रहे थे आम लोग कही बार ये मांग भी की हैं कि आप पर्दरशीत ला ये इंटर्विव में कम से कम वीडियोग्राफी करवाल ये क्यों नहीं करवाया रहा रहा एग्यों पर दे रहे हैं क्यों कुछ पता चलता है अगर वीडियोग्राफी हो जाए इंटर्वीव का तो प्रूप रहेगा कि देखिए इंटर्वीव में हमारे साथ क्या सलूक हुआ क्या कोशल पूचा गया क्या हमने आंसर दिया लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है इसी तर आप देखिए दरोगा भाली में देखिए खुले आम पे सब्सक्राइब कर देखिए और यहीं सब्सक्राइब कर देखिए तो बोलते हैं कि यह सब कोई मुद्दा नहीं बैट जाईए और वही आदि में सिक्षा मंत्री है तो सुचिए ब्यार का क्या हाल होगा और हर डिपार्टमेंट भी आप चल जाए बलाव कस्तर पे आपको म परसेंट भी अगर आपको मिल जाना कीमंदारी से गया है तो बहुत बड़ी बात होगी एक परसेंट भी नहीं मिल लगा सभी पैसा लेके बाहल किया गया हो भी अधिकतर नेताओं मंत्री विधाय को अधिकारियों के रिलेशन के रिष्टेदार बले या जान पहचान बले तो अधिकारी या स्टाप वहां सीधिये बोलेंगे कि हम क्या कर सकते हमारे पास मजभूरी है स्टाप नहीं है हम कितना कामा के लिए करें और कल को यहीं बात कर दिया जाएगा कि देखो सरकारी ऑफिस में काम नहीं हो रहा है इसका नीजी करन कर देते हैं तो इसके लिए परखंट सिच्छा पता दिकारी एक आदमी को तीन-तीन जगा का कार्ज सौप आगया आप बहाली निकाल दीजिए ना बीपेस्टी के थुरू बहाली निकाल दीजिए उधिने लोगों को नए लोगों को रोजगारी वाकूं मिल जाएगा लेकिन करने एक हेंड मास्टर को त चारव नहीं दीजिएगा का मंत्री क Viele Participant के निजिए कर दिए थे कि मवंध्यों का संख्या निष्चित कर दिये कि उतना से जादा नहीं हो सकता तो चलता किuction सब विधाय को मंत्री बना दिया जाता देहां कि सब बिद्धार को मंत्री बना दे जाता है नहीं अगर वैशा सकते दिया जा सकता क्योंकि मंत्री का कोई काम ही नहीं है बिहार में बताई ने कोई मंत्री या जिसका कोई काम है सारा काम तो नितीज कुमार जी अपने कर रहा है और अधिकारियों से कर वा रहा है एक प्रस्त मेरा है कि लगतार जो है, देश में पारदस्तिता की बात की जाती है, सुचना का दिकार दिया जाता है, लेकिन बावजूद इसके दरोगा का जो आयोगा बीपी एसेसी कोई भी समय धानिक ब्यवास था ना उनका देखिए ओफिस भी एक खोले हुए है प्राइबेट कंप्लेक्स में जाकर एक बोर्ट तक नहीं है परिच्छा लेते हैं तो OMR सीट कारवन कोपी नहीं देते हैं एंसर कोशन पेपर नहीं देते हैं एंसर सिट नहीं देते हैं आटी आई का जवाब नहीं देते हैं जो कटफ है कटफ यह नहीं बता है कि SI के कितना है सार्जेंट के कितना है जेलर के कितना है यह सब कुछ नहीं बता है क्या आपको लगता है कि यह सोतंत्र भारत का 21 सदी क या फिर अंग्रेजों के जमाने में जो परिक्षा लिया जाता था उस तरह का परिक्षा है अच्छा एक हमको जो मन करेगा हम कर रहें अचा भी निटीश कुमार मुख मंतरी जी है उनके अधीन ये भी भाग यहार सरकार की अधीने अचे लग रहा है कि तालीवान का कोई सासक आ गया है अब वो राज कर रहा है सुचिए न कि किसी चीज का जबाब नहीं दिया जाता है आपको जानने का दिकार नहीं कि हम एकजाम दिये तो मेरा कितना मार्स आया गया था जो है है आपका हेंडराइटिं इसमें गोरा भर भर रहा है कि उनॅन जारी कहिना झालता है। सब कुछलमन कोट क ा शरी का हुण कि उस के पताते हैं कि सब कुछ से जीते जयेंगे माइनेज कर लेंगे यह सोच के नहीं सकिया होगा ने तो यह कांदमी सुनित कुमार बताइए कभी स्टुट से नहीं मिलते हैं अगर अफिस चले जाये जिसे हम लोग भी गये थे सबूत लेके पेपर लिखा अख़बार में इन्होंने दिया था एड दिया था विब साइट पे डाला था कि दिली सब्सक्राइब तक हम लोग ने लेटर कर आया मुबायल नंबर दिया मुबायल तक दिया था कोई जाच नाज तक हुआ तो क्या जाच कराया ये तो यह तो इसका मतलब है कि या तो यह खूद कर रहे हैं सारा धांजली या इनके मारफत कोई करवा रहा है लेकिन अगर इनक जिनका कार्जकाल बचा है, वो डरेंगे भरस्टाचार करने से, लेकिन जो रिटायर कर गए हैं, उनको आप बना रहे तो समझ रहा है कि तो हमको आसिरवाद सवरूप पत्पे बैठाया है, तो जो कहेंगे, वही करेंगे, मुखपंत्री के जो करीवी लोग है, जो इस सेटि बहुत बड़ा जो है, स्केंडल चल रहा है, अब बहुत बड़ा यह अगर जहांच हो, इसमें न सीबियाज जहांच हो, तो बहुत लोग पक्रे जाएंगे, अब यह बात मैं नहीं कह रहा हूँ, आप देखिए, बीए ससी पर्थम इंटरस्तर यह बाली में, फरमिस्वर इसमें कहा था कि इसमें 23 विधायक 9 मंत्री सामिल है, अभी जो अध्याक्ष थे सुधीर कुमार उस समय के अभी अभी अफार दर्ज कराने गए थे, सरकार के बहुत सारे कड़ीबी लोगों पर दर्ज कराने गया फार दर्ज नहीं हुआ, तो दिलीप कुमार नहीं कह रहा बहुत लोग यह भी कहते हैं कि ओनलाइन होगा तो भरष्टा चार नहीं होगा, सेटिंग नहीं होगा, तो पर इछार्थियों को बता दे कि ओनलाइन का बात ही मत कीजिए, ओनलाइन तो इतना भरष्टा चार हो रहा है, कि आपको पता तक नहीं चलेगा, भी देखी न, MTS इसका चला था रोज, सेटर पकड़ा जा रहा है, जो दूसरा के बदला में दूसरा बेट रहा है, वो तो पकड़ा ही जा रहा है, और प्लस जो सिक्छा मापिया है, वो लोग कहीं से, कलकत्ता से बेटके, कोई दिल्ली से बेटके, कोई मुंबई से बेटके, आपका डिखा रहे है कि जो परिक्षार्ति हो बेठा तो यह तो अनलाइन में और जैधा को रहा है इसलें ऑनलाइन की तो बात ही ने कीजिए ओप लैं एक्जाम ही हो यह ज़्यादा है और उसमें सुधार हो पारदरसीता लाई जाया जैसे कारवण कपी दिया जाया जाया को सन्ग जाए आंसर की जारी हो और रिजल्ट के साथ ही सभी परिछारतियों को मार्स और कट अप दिया जाए और पीटी के डेव साल बाद बीपीएस्टसी द्रोगा बहली में मार्स बता तो उसका लेके क्या करेंगे एक प्रस्थ है कि आप जितना बता रहा है कि जिस तरह सब्सक्राइब करेंगे उनको जब बेसिक समझ नहीं हो कि भुगोल की इतिहास की बाइलोजी की जोग्रफी की वाफिए केमेश्ट्री की कोई से भी हार चलेगा तो पूरा मतलब करेंगे है कि जो बेसिक स्ट्रक्चर नसल भी गाडने करो रहा है मतलब दो तीन पिढ़ी के साथ मता किया दा रहा है वह तो होई रहा है मजाक तो हुए आप देखिया ना भी जिस तरह से यह भराष्टा चार है यह सिर्फ इसका बात कर रहे हैं प्रतियों की परिछा में यानि सरक इसी तरह दिख लीजिए बलोक में चल जाए कोई अधिकारी बन के चल जाए तो क्या काम परगई सब्सक्राइब पहुंचे गाँ तो आधा पईसा पहुंचे गाँ अभी देखिये ना जितना जो नलजल योजना बला हुआ है क्या उसको कोण लागू करता है अभी देखिये जितना पैसा मिलता है पॉले क्या क्या जाता है जिसके नाम से अलाउट होगा कि आपको इंद्रावास मिलेगा आपसे पंद्राव पीसा रुपया रखवा लिया जाएगा तभी आपका नाम है अड़ोगा नहीं दीजेगा आपका नाम ही अड़ोगा यह सब पहुंच जाए तो हमारे देश बें जो गडिवी है और जो विकास नहीं हुआ वह वी कास भी होगा और गरीवी भी दूर होगी और हमारा देश बहुत आड़े जागा लेकिन यही है कि सरकार की उजणाओं का लाग ही सई लोगों तक नहीं पहुंचता है सरक्ट बनमाने क हर साल बाढ़ आया रोड दा गया हर साल पैसा उसके उठ गया अब कौन पैसा उठा लिया हर साल बताईए लेकिन रोड बना एक वरसी में कौन आप लोग कर बिधायक तो हमारे बहुत क्या कहा है मंधन सानी जी है मंदरी भी है जिंका पॉण करते हैं सची वो खुद बोले है तो कास्ट समीकरन पर जीत जाते हैं मदन सहनी जी जाते हैं क्यों न करें हम जाती की बार आखिरकार जै पूरा भीहार ही जाती पर चल रहा है अधिकारियों का जमीर मर चुका है नेताओं का जमीर मर है आने वाली एक पूरी नसल के साथ एक पूरी पीढ़ी के साथ इस तरह के एकब भड़ा मदाक चल रहा है जहां 50-70 लाक रुपैर ल है तो कहा है और क्या जो हमारे मुख्य मंत्री है नितीश कुमार जो सर्वा सर्वी है वो सचीवों से अपने अधिकारियों पर लगाम क्यूं नहीं लगा रहे हैं क्योंकि सीधे तरीके से अगर आरोब किसी पर मढ़ा जाएगा तो वो ये भरष्ट और करट ब्यूरक्रेक्स पद है वो कब भरा जाएगा और बिहार बैक टू बेसिक स्ट्रक्चर जो मूल सुविदा होती है हर विभाग में वो कब तक यहां पर नियुक्त होगा इन सवालों के साथ आपको हम छोड़ जाते हैं और अभी भी सवाल वही अंतिम सवाल के आखिरकाब 2014 गभी एससी का का आउस लिंग कब तक होगा बहुत बहुत धन्यवाद